मैया, ओ मैया, आज खाने में क्या है?
जय जगन्नाथ, मैं शिवानी चक्रवर्ती अपने channel Bong Kaling food tales में आप सबका स्वागत करते हैं। आज की जो हमारी टॉपिक है, जो विषय है आज हम उस पर चर्चा करेंगे, वो है झूलन यात्रा, क्योंकि झूलन यात्रा चल रहा है और आज उसका पांचवा दिन है। तो मुझे थोड़ी देर हो गई इस पर वीडियो बनाने के लिए। और जो आज की हमारी रेसिपी है वो है खीर दोही। ये खीर दोही जो है बंगाल में बहुत फेमस है, खासकर नदिया नवद्वीप में, और जो चैतन्य महाप्रभु जी की जन्म माटी है। तो आज हमने वो रेसिपी लिया है, भोग रेसिपी। तो चलिए, हमेशा जैसा हम करते हैं, पहले रेसिपी बना लेते हैं, बाद में आके टॉपिक के बारे में बात करते हैं। तो पहले हम खीर दोही बना लेते हैं, बाद में आपके हम झूलन यात्रा के ऊपर बात करेंगे। राधे कृष्ण। अभी हम अपने किचन में हैं और आज जो भोग हमारी थाली में सजेगी, कान्हा की थाली में जो आज की भोग सजेगी, वो फिर से हम पश्चिम बंगाल से लेंगे, वो बंगाल की भोग होगी। और जो सबसे पहला भोग आज हम देने वाले हैं वो एक दही की रेसिपी है। वैसे तो बंगाल जो है वो मिष्टी दही के लिए बहुत फेमस है और मिष्टी दही भी वो बहुत वैरायटीज़ में वहाँ पर मिलती हैं, लेकिन आज जो मैं मिष्टी दही देने वाली हूँ वो एक स्पेशल है और वो नदिया नवद्वीप की जो दही होती है मिष्टी दही, उसको बोलते हैं खीर दही, उसको बोलते हैं खीर दही। और जो नॉर्मल जो मिष्टी दही होता है वो आपको सफ़ेद कलर में मिलेगा और थोड़ा लाइट ब्राउन कलर में मिलेगा, लेकिन ये जो दही है बहुत ज़्यादा डार्क कलर का होता है, मतलब डार्क ब्राउन कलर का होता है। और नदिया नवद्वीप जो जगह है वो श्री चैतन्य जी का नेटिव प्लेस है, तो वो तो वैसे फेमस है ही, और ये दही भी वहाँ पर बहुत फेमस है। तो आज मैं वही चैतन्य जी की जो जन्मभूमि है वहाँ से लेके आई हूँ ये कान्हा जी का भोग, क्योंकि चैतन्य जी तो श्री कृष्ण जी के बहुत बड़े भक्त हैं, सबको पता है। तो वो दही बनाने के लिए हमें क्या-क्या सामान चाहिए, चलिए पहले जान लेते हैं। हमें यहाँ पर चाहिए शक्कर। शक्कर मैंने एक कटोरी से थोड़ा कम लिया है और दही चाहिए हमें एक कटोरी। इसके लिए हमने क्या किया ना, एक लीटर दूध मैंने पहले से ही गैस पर चढ़ा रखा है। मैं एक लीटर दूध से बना रही हूँ, आप चाहें तो आधा लीटर दूध से बना सकते हैं। आधा लीटर दूध लेंगे तो आधा लीटर आपका, आधा कप आपका दही लगेगा। तो मैंने पहले से ही दूध चढ़ा रखा है गैस पर और वो उबल रहा है, और आपको इसको अच्छी तरीके से उबालना है इस दूध को, और ये फुल फैट क्रीम होना चाहिए। अभी हमने रखा है इसको, जब ये पूरी तरीके से आधा से भी कम हो जाए, मतलब एक रबड़ी, पतली रबड़ी की कंसिस्टेंसी में आ जाए, उसके बाद हमें आगे का प्रोसेस करना है।
तो अभी क्या करते हैं ना, हम इसको उबलने देते हैं और इसके पास ही रहते हैं, वरना ये नीचे लग जाएगा। अच्छी तरीके से हाफ हो जाए, जब हाफ से भी कम हो जाए तब आके हम आगे का प्रोसेस करेंगे। और ये जो दही मैंने दिखाया ये हैंग कर्ड होना चाहिए, इसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं होना चाहिए। और हमें जमाने के लिए इसको एक मिट्टी का पॉट चाहिए होगा, और वो अगर मिट्टी का पॉट आपके पास नहीं है तो और भी दूसरे पॉट चलेंगे, लेकिन इस दही की जो खुशबू होती है ना, जो ऑथेंटिक खुशबू होती है, वो मिट्टी के पॉट से ही जमने से आती है। तो अगर आपके पास मिट्टी की पॉट नहीं होगी तो दूसरा कोई भी पॉट चलेगा। तो खैर अभी क्या करते हैं, हम इसको उबलने देते हैं। एग्जैक्ट जब आधा हो जाएगा मैं आगे का प्रोसेस आपको दिखाऊंगी। ये देखिए, ये हमने अच्छी तरीके से उसको रिड्यूस कर लिया है मिल्क को। अभी हम, अभी यही कंसिस्टेंसी चाहिए। अभी हमें क्या करना है, गैस को ऑफ कर देना है। इसी बीच मैंने क्या किया है ना, जो शक्कर हमने लिया था उसको मैंने कैरामल कर लिया है। ये देखिए कैरामल कर लिया है। ये देखिए, अभी मुझे लगता है कि जो भी हमारे व्यूअर्स हैं उनको कैरामल बनाना आता होगा, इसलिए मैंने कैरामल बनाना नहीं दिखाया। जितना शक्कर मैंने लिया था उसमें एक चम्मच पानी डालकर मैंने उसको कैरामल बनाया है। आपको बहुत ज़्यादा उसको जलाना नहीं है, वरना वो कड़वा हो जाएगा। और इसमें कलर लाने के लिए हमें कैरामल की ज़रूरत होगी। तो अभी हम क्या करते हैं, ये जो कैरामल है उसको डाल देते हैं उसके अंदर। ये जो हमने रबड़ी बनाई है उसके अंदर डाल देते हैं और उसको अच्छी तरीके से मिला लेते हैं। ये देखिए, अभी हमें इसको बहुत अच्छी तरीके से मिला लेना है उसको। बहुत मतलब जो साइड में लगा है उसको निकाल लेना है और इसके साथ उसको अच्छी तरीके से मिला लेना है। अगर कैरामल आपका ठीक नहीं बना, मतलब ज़्यादा जल गया, तो ये जो दही आप बनाएंगे वो मतलब पूरा कड़वा हो जाएगा। उसका टेस्ट मीठा तो बनेगा नहीं, वो अलग टेस्ट का आएगा। इसलिए हमेशा ध्यान रहे, कैरामल थोड़ा डार्क कर सकते हैं लेकिन उसको पूरा मतलब काला मत कीजिएगा। कैरामल बनाना एक थोड़ा ट्रिकी काम है, बट मुझे लगता है कि जितने हमारे व्यूअर्स हैं उनको कैरामल बनाना आता होगा। अभी देखिए, इसको हम बहुत अच्छी तरीके से मिला लेते हैं। ये अभी गर्म है। फ़िलहाल अभी हमें क्या करना है, कुछ समय हमें वेट करना है। जब ये ल्यूक वार्म हो जाएगा तभी हम क्या करेंगे, जो दही है उसको डालेंगे। ये बहुत गर्म होगा तभी हमें दही नहीं डालना है, वरना ये जमेगा नहीं। थोड़ा ल्यूक वार्म हो जाए हम फिर उसमें दही डालेंगे।
अभी ये अच्छी तरीके से ठंडा हो गया है, मतलब ल्यूकवार्म हो गया है। अभी हमें क्या करना है, जो दही हमने लिया था उसको अभी डालना है। ये हैंड कर्ड है, पानी बिल्कुल नहीं है। सारा दही मैं इसमें नहीं डाल रही हूँ, थोड़ा मैं इस मिट्टी के पॉट में डाल रही हूँ जिसमें हमें इस दही को जमाना है, और उसमें थोड़ा डाल रही हूँ और बाकी जो है उसको मैं अभी इसके अंदर मिला के अच्छी तरीके से मिला के उसके अंदर डालना है। ये दही और ये जो रबड़ी है उस अच्छी तरीके से मिल जाना चाहिए। जो नॉर्मल जो दही जमता है, जो बंगाल में जो दही जमता है वो इतना मोटा नहीं होता, लेकिन ये वाला जो दही है, जो मीठी मीठी दही है, जिसको कि बोलते हैं मिष्टी दही, और इसको बोलते हैं खीर दही। जो नदिया नवद्वीप है यहाँ पर उसको बोलते हैं खीर दही। तो ये जो खीर दही है ये थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा होता है। बचपन में कितना खाया है इसको, मतलब देखते ही वो बचपन की यादें ताज़ा हो जाती हैं, क्योंकि ये जो स्पेशल दही है या तो आप घर में बनाएंगे या फिर इसको खाने के लिए आपको वही नदिया नवद्वीप में जाना पड़ेगा, क्योंकि वो वहाँ की स्पेशलिटी है। अगर मैं जब मैंने सोचा कि मुझे मिष्टी दही देना है तो मेरे दिमाग में यही था कि मैं नदिया नवद्वीप का जो खीर दही है वही दूंगी, क्योंकि एक तो वो चैतन्य महाप्रभु जी की जन्म माटी है और दूसरा ये बहुत स्वादिष्ट होता है। जितना भी मिष्टी दही जितने प्रकार के हैं उस, उसमें से अव्वल नंबर का ये है, सबसे बेहतरीन दही ये है। तो अभी हमें क्या करना है, उसको अच्छी तरीके से मिला लेना है ताकि जो ये दही के जो गुठलियाँ हैं वो ना रहें, उसको अच्छी तरीके से हमको मिला लेना है। थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन ये अच्छी तरीके से मिल जाएगा। अभी देखिए ये बहुत अच्छी तरीके से रबड़ी और दही दोनों ही मिल चुके हैं। और कैरामल तो मैंने पहले से ही डाल दिया था। और एक बात मैं बता दूं, जब मैं दूध उबाल रही थी तो मैंने एक चम्मच शक्कर उसमें डाल दिया था। आ, आप चाहें तो डाल सकते हैं, वरना कैरामल से भी अच्छी खासी मिठास आएगी। और अभी हमें क्या करना है, इसको थोड़ा साइड कर देती हूँ। अभी इसमें कोई लम्स वगैरह नहीं है। ये जो दही हमने लिया है, ये जो मिट्टी के पॉट में, उस दही को हमें क्या करना है ना, पूरे पॉट पूरे पॉट में उसको लगा देना है। अगर ज़्यादा हो रहा है थोड़ा निकाल दीजिएगा, वरना उसको अच्छी तरीके से मिला लेना है इस तरीके से। ये जमने में दही को बहुत हेल्प करेगा। मिट्टी के पहले तो मिट्टी का पॉट ही इस्तेमाल करते थे, और मिट्टी के पॉट में जमाने का ये फ़ायदा है कि वो ज़्यादा जो पानी होता है वो सोख कर लेता है। यही एक वजह है मिट्टी के पॉट में जमाने का। अभी देखिए इसको हमने अच्छी तरीके से इसके अंदर दही लगा लिया है। अभी ये जो रबड़ी हमने ये बनाया है, रबड़ी और ये दही का मिश्रण है, इसको हम उसके अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे।
आई होप इसमें हो जाएगा। यस, ये सारा इसके अंदर आ गया। मेरे पास जितने भी मिट्टी के पॉट हैं ये सबसे छोटा है और इसमें जमाने के लिए बड़ी आसानी होगी, इसलिए मैंने थोड़ा कम दूध लिया। कम क्या, मैंने एक लीटर दूध लिया था और इससे ज़्यादा भी नहीं लेना चाहिए हमारे लिए, क्योंकि हमारी फैमिली में जनसंख्या बहुत कम है। अभी हमें क्या करना है, एक सिल्वर फॉयल लेना है और उसको कवर कर लेना है। अगर आपके पास सिल्वर फॉयल नहीं है कोई बात नहीं है, आप जब इसको आ, मतलब रखेंगे, इसको हम फिर से हम आग में रखेंगे, उसको हीट हीट देना है उसको, आ, तो कोई भी ढक्कन हो उसको आप दे दीजिएगा और केयरफुली उसको उसके ऊपर कोई वजनदार चीज़ रख दीजिएगा, वो हो जाएगा। अभी ये देखिए ये हो गया। Yes, now it is ready. अभी ये हो गया। अभी हमें इसको आ, फिर से गैस पर चढ़ाना है। ये माइक्रोवेव में भी बन सकता है। अभी तो बहुत सारे लोग माइक्रोवेव में बनाते हैं, लेकिन मैं माइक्रोवेव में नहीं बनाती। मैं ये सारे चीज़ें मतलब गैस में बनाने की ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। तो अभी क्या करते हैं, हम उसको गैस में बसाते हैं। अभी देखिए मैंने कढ़ाई गरम कर ली है और उसके अंदर मैंने एक स्टील का प्लेट रख दिया है। डायरेक्ट हमें इसमें कढ़ाई के अंदर नहीं डालना है। और उसके बाद हमें क्या करना है, ये जो मिट्टी का पॉट है वो उसके अंदर रख देना है और उसके ऊपर हमें ढक्कन लगा देंगे। और जो हमने ढक्कन लगा दिया, ये जो आ, मतलब एयर जाने के लिए या फिर स्टीम जाने के लिए जो होल होता है ना, जो कढ़ाई की जो ढक्कन होती है, लीड होती है उसमें, तो उसको भी हमें बंद कर देना है। और मीडियम हीट पर, स्लो नहीं हाई नहीं, मीडियम हीट पर हमें इसको आधे घंटे तक इसके अंदर रखना है। थर्टी मिनट टाइमर सेट कर दीजिएगा, थर्टी मिनट तक हमें इसके अंदर रख देना है और थर्टी मिनट के बाद फिर एक घंटे तक हमें छोड़ देना है उसको ठंडा होने के लिए। तो अभी ये थर्टी मिनट्स तक उसके अंदर रहे, फिर उसके बाद दो घंटे बाद जब वो ठंडा हो जाएगा फिर मैं निकाल के आपको दिखाऊंगी।
KHEERDAHI मैंने बना लिया है, उसको सेट होने के लिए मैंने रख दिया है। एक घंटे के बाद हम उसको देखेंगे। तो JHULAN YATRA की जो बात हम करेंगे आज, JHULAN YATRA जो है श्री कृष्ण भगवान की जितनी सारी रास लीला हैं, रास यात्राएं हैं, उनमें से ये एक यात्रा है और सबसे महत्वपूर्ण यात्रा या फिर पर्व बोलते हैं, जिसको बोलते हैं JHULAN YATRA। और झूलन का मतलब होता है झूला, झूला झूलना। ये जो होता है ना सावन का जो झूला, और इसी चीज़ को कहा गया है सावन का झूला।
तो इसका एक, इसका जो नाम है झूलन यात्रा तो बाद में हुआ, उस, उसका जो नाम है उसका नाम है चंद्र विलास। तो जगन भगवान श्री कृष्ण के जितने सारे रासलीलाएं होते हैं उसका एक एक नाम होता है। जब हम सारे चीज़ों के ऊपर एपिसोड बनाते जाएंगे और हर रास के ऊपर हम एपिसोड बनाएंगे तो एक एक नाम बोलते जाएंगे। तो आज हम झूलन यात्रा के ऊपर एपिसोड बना रहे हैं तो उसका नाम है चंद्र विलास। झूलन बाद में हुआ, झूलन इसलिए शायद हुआ क्योंकि वो जो झूला झूलते हैं उसकी वजह से उसको झूलन यात्रा कहा जाता है। देखिए ये जो यात्रा है वो राधा कृष्ण और कृष्ण जी के साथ गोपियों के जो संबंध है उनको दर्शाता है। और राधा कृष्ण के जो प्रेम संबंध थे वो तो शाश्वत प्रेम संबंध था, लेकिन अगर हम अपने पुराण ग्रंथ उसमें देखें तो राधा का जी का उल्लेख बहुत कम पुराण में है, ना भागवत में है, ना गीता में है और ना ही कोई और जो प्रचलित ग्रंथ हैं हमारे समाज में उसमें है। सिर्फ पद्म पुराण में है और ब्रह्म वैवर्त पुराण में है। और ब्रह्म वैवर्त पुराण में तो यहाँ तक है कि जो भगवान ब्रह्मा थे उन्होंने राधा जी के साथ कृष्ण जी का विवाह कराया था और सिर्फ उसी पुराण में है। लेकिन ब्रह्म वैवर्त पुराण के बारे में बहुत लोगों को ज्ञान नहीं है और पद्म पुराण के बारे में शायद थोड़े बहुत लोग जानते हैं, पढ़ते भी होंगे शायद जानते हैं, लेकिन जो चीज़ पढ़ते हैं गीता भागवत महाभारत उसमें राधा जी का कोई उल्लेख नहीं है। लेकिन जो राधा कृष्ण के जो प्रेम है अभी तो सारे हिंदुस्तान में मनाया जाता है, लेकिन हजार साल पहले क्या होता था ना, वो सिर्फ उत्तर भारत में सीमित था, वृंदावन, ब्रज, गोप, मथुरा, वहाँ पर वो सीमित था। लेकिन जो रेस्ट ऑफ इंडिया था, जो बाकी के हिस्से थे, वहाँ पर इतना नहीं पहुँचा था। वहाँ पर भी भगवान विष्णु को मानने वाले बहुत सारे लोग थे और जो साउथ इंडिया था वो भगवान विष्णु को मानने वाले लोग बहुत ज़्यादा थे। लेकिन जब जयदेव जी ने जो उनकी कृतियाँ थी, जयदेव जी ने, और सबसे बड़ी कृति है गीत गोविंद, ईस्टर्न रीजन जो है वहाँ पर जो श्री कृष्ण के प्रति जो भक्ति भाव बढ़ा वो दो लोगों की वजह से बढ़ा। एक थे जयदेव और दूसरे से महाप्रभु चैतन्य जी। और एक ने नाम संकीर्तन के जगह राधा कृष्ण के प्रेम को जग के सामने उजागर किया और इतनी अच्छी तरीके से उन्होंने प्रस्तुत किया और पूरे समाज जो था वो मतलब वैष्णविज्म को एक्सेप्ट करने लगे। क्योंकि पहले होता था ना, ये शिव के भक्त हैं, ये माँ दुर्गा के भक्त हैं, जो शक्ति की उपासना करते थे वो शाक्त होते थे, जो शिव की उपासना करते वो शैव होते थे। और बंगाल और उड़ीसा वो बेसिकली भगवान शिव को समर्पित लोग जो ज़्यादा थे, शैव थे। राजा जो होते थे वो शैव भक्त होते थे, तो इसलिए सब शिव जी के प्रति ज़्यादा उनके झुकाव रहता था। लेकिन चैतन्य जी और जयदेव जी के आने के बाद ये थोड़ा चेंज हुआ, क्योंकि जयदेव जी ने राधा कृष्ण की प्रेम संबंध को इस तरीके से उजागर किया, वो जो शाश्वत संबंध था लोगों को ज़्यादा मतलब आकृष्ट करने लगा कि हाँ राधा कृष्ण ऐसे थे और उसी चीज़ को मनाते हैं। उनको, उनके रासलीला को, रासलीला का मतलब कोई गलत चीज़ नहीं होता, लेकिन आजकल जो है ना रासलीला का मतलब कुछ और समझते हैं, लेकिन रास का मतलब वो नहीं होता। और कृष्ण और राधा के जो प्रेम संबंध है उसको आ, मतलब दिखाने के लिए जयदेव जी ने ऐसे ऐसे पंक्तियां लिखी हैं गीत गोविंद में। अगर आप कभी गीत गोविंद, वो तो संस्कृत में है, अगर आप पढ़ सकें तो समझ सकेंगे कि वो किस तरीके से दिखाया गया है। और ये जो झूलन यात्रा होता है या कि जो बाकी रास होते हैं वो राधा कृष्ण के शाश्वत प्रेम को दिखाने के लिए होते हैं। और सावन का जो महीना होता है वो प्रेम का महीना माना जाता है। तो कहते हैं कि वो उनकी मामी थी, राधा श्री कृष्ण जी की मामी थी, तो उनका संबंध के ऊपर लोग गलत उठाते हैं। लेकिन अगर हम ये मानते हैं कि वो उनकी मामी थी, तो वो उनकी मामी क्यों थी उसके ऊपर भी हमें ध्यान देना पड़ेगा। तो मैं जयदेव की बात कर रही थी, प्रभु जयदेव की, जो मतलब गीत गोविंद जिन्होंने लिखा है, उनमें गीत गोविंद में एक, एक स्टांजा है, जब राधा जी, राधा कृष्ण का विछोड़ हो जाता है, वियोग हो जाता है, कृष्ण जी राधा जी को छोड़ के चले आते हैं क्योंकि वापस उन्हें फिर कभी वृंदावन नहीं आना होता, तो राधा जी बहुत दुखी होती हैं। तो श्री कृष्ण जी जो होते हैं वो कहते हैं, स्मर गरल खंडनम मम शिरसि मंडनम देहि पाद पल्लवम मुदारम। मतलब हे राधे, आप जो जो तकलीफ से आप गुजर रहे हैं वो आ, मैं भी उसी की तरफ, मैं उसी तरीके के मतलब तकलीफ से गुजर रहा हूँ। आप ऐसा कीजिए, आपके जो लोटस फीट हैं, जो पद्म का, पद्म के समान जो आपके फीट हैं, जो चरण हैं, वो मेरे सीने पर और सर पर रख दीजिए, ताकि आप मेरे लिए क्या हैं वो जग समझ जाए। तो इस तरीके का जो संबंध है श्री कृष्ण जी की और राधा जी का, जिस तरीके से चैतन्य जी ने भी उसी चीज़ को बहुत उजागर किया है और इस चीज़ को पूरे भारत में स्प्रेड करने के लिए इन दोनों को बहुत ही ज़्यादा श्रेय जाएगा। तो जैसा मैंने कहा कि राधा कृष्ण का प्रेम जो होता है वो झूलन यात्रा में दिखाया जाता है और जिसको चंद्रविलास कहते हैं। बाकी सब वही है। और जगन्नाथ मंदिर में जो मनाया जाता है, जगन्नाथ मंदिर में क्या होता है, जब संध्या आरती समाप्त हो जाती है भगवान जगन्नाथ जी की, तो एक झूलन कुंज होता है।
अगर आप जगन्नाथ मंदिर गए होंगे तो आपने देखा होगा जो मुक्ति मंडप है वो ही झूलन मंडप है। और एक जगह को उसको कहा जाता है झूलन कुंज। कुंज मतलब क्या होता है, बहुत सारे जो झूले होते हैं उसको बहुत सारे फूलों से पत्तों से सजाया जाता है, क्योंकि जो कुंज ओरिजिनली जो कुंज होता है वो तो जंगल होता है और वहाँ पर जो पेड़ होते हैं उसी में झूला लगाया जाता है। लेकिन मंदिर में तो आप नहीं ला सकते पेड़, तो जो कुंज बनाया जाता है वो फूल और पत्तों से बनाया जाता है। और उसके बाद क्या होता है ना, जो जगन्नाथ जी की चढ़ंती प्रतिमा है वो आते हैं मंदिर से निकलकर और उनकी स्थापना होती है वहाँ पर, और उनके साथ आते हैं भूदेवी और श्रीदेवी, और वो यहाँ पर आकर झूलन झूलते हैं। जो महाजन सेवक होते हैं वो उनकी सारी नीति कांति करती हैं और वो आके वहाँ पर झूलन वेदी पर हो, मतलब झूला झूलते हैं और बाकी के सारे रिचुअल्स भी होते हैं। और भी जितने मठ मंदिर हैं, इस्कॉन ले लीजिए या फिर दूसरे मठ मंदिर है, वहाँ पर भी झूलन यात्रा बहुत अच्छी तरीके से मनाया जाता है और सात दिनों तक ये मनाया जाता है। जो आपके भाद्रव की जो पूर्णिमा होती है उसके बाद से शुरू हो जाती है ये और सात दिन तक चलती है। और मंदिर में, जगन्नाथ मंदिर में जो बत्तीस यात्राएं होती हैं, महत्वपूर्ण यात्राएं, उनमें से झूलन यात्रा महत्वपूर्ण बहुत रखता है। रथ यात्रा और चंदन यात्रा के बाद झूलन यात्रा तीसरे नंबर पर आता है, जो मतलब बहुत बड़े आकार में जगन्नाथ मंदिर में मनाया जाता है। तो ये थी झूलन यात्रा के बारे में थोड़ी सी जानकारी कि क्यों मनाया जाता है और किस लिए मनाया जाता है, इसका महत्व क्या है। जैसा कि हमने कहा कि राधा कृष्ण की जो शाश्वत प्रेम है ये उसको दिखाता है। ये थी आज की वीडियो झूलन यात्रा के ऊपर। जो हमने दही जमाया था वो शायद हो गया होगा। I hope आज की ये वीडियो और आज की रेसिपी आपको दोनों अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो हमारा ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। रहते हैं, जय जगन्नाथ।
ये देखिए, हमने उसको 30 मिनट तक पैन में हीट में पकाया था और उसके बाद गैस को ऑफ करके 20 मिनट तक उसके अंदर रख दिया था। अभी ये थोड़ा ठंडा हो गया है, पूरी तरीके से ठंडा नहीं हुआ है लेकिन थोड़ा ठंडा हो गया है। और मैंने उसको थोड़ा सा ऊपर से निकाल के ऐसे देखा था। ये वाली दही, ये जो मीठी दही है और बंगाल में मिलने वाली दूसरी मीठी दही में फ़र्क क्या है, इसका प्रोसेस ही इसका फ़र्क है। अगर आपने कभी दही खाया होगा, अगर देखा होगा तो उसका प्रोसेस होता है अच्छी तरीके से दूध को उबालना है, उसमें थोड़ा शक्कर डाल के उबालना है और उसके बाद उसमें हैंकड़ मिला के ओवरनाइट तक रख देना है। उसके बाद वो अच्छे से दही जम जाती है। ये जो होता है दही जमाने का बेसिक प्रोसेस होता है, मीठा दही हो या फिर खट्टा दही हो। और, और एक फेमस दही है जिसको बोलते हैं भापा दही। भाप मतलब होता है स्टीम। वो दही को क्या करते हैं ना, ऐसे ही मतलब दूध को रबड़ी जैसा बनाते हैं, उसमें वही हैंकड़ डालते हैं, शक्कर डालते हैं, उसको स्टीम में पकाते हैं। वो भी बहुत पॉपुलर है। लेकिन इसको हमने पकाया किससे,
मतलब ताप में पकाया, हीट में पकाया। इसलिए ये जो दही है उसका स्वाद थोड़ा अलग आएगा। स्टीम जो दही होता है, जो भापा दही होता है, उससे थोड़ा अलग आया आएगा और इसके लिए ही वो पॉपुलर है, बहुत प्रसिद्ध है, इसका स्वाद बहुत ज़्यादा अलग है। तो चलिए हम खोल के देखते हैं इसको, अभी भी गर्म है। ये देखिए, ये देखिए, इसे घी निकल आया है उसका, ये देखिए। अच्छा, और मिट्टी के पॉट में पकाने का भी ये फ़ायदा है कि वो अच्छी तरीके से पानी को ऑब्जर्व कर लेता है। अभी मैं उसको केयरफुली निकाल लेती हूँ, फिर मुझे उसको फ्रिज में भी रखना है। ये देखिए, ये देखिए, इस, ये देखिए, लुक एट this, wow, ये होता है KHEERDAHI, जो कि आपको नदिया नवद्वीप में मिलेगी। वहाँ पर क्या होता है ना, छोटी-छोटी गोल-गोल हांडी में बनाई जाती है और इसका जो कलर होता है वो थोड़ा डार्क होता है, नॉर्मल भापा दही से डार्क होता है। और इस, इसकी जो खुशबू आती है ना, उसमें आपको घी की खुशबू आएगी। और मुझे यहाँ पे भर भर के घी की खुशबू आ रही है और वो बहुत सुंदर है। अभी मैं हाथ लगा के दिखाना नहीं चाहती, लेकिन मैं थोड़ा उसको ऐसे कर लेती हूँ। देखिए, बिल्कुल भी एक बूंद उसमें पानी नहीं है, एक बूंद उसमें पानी नहीं है। ये देखिए, मतलब अच्छी तरीके से जम चुका है।
तो ये थी आज की हमारी वीडियो। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ हमारा चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो रहते हैं, जय जगन्नाथ।